केंद्रीय मंत्रिमंडल की बैठक में आज एक बड़ा फैसला लिया गया। 10 परसेंट Reservation जो इकोनॉमिकली वीकर सेक्शंस को दिया गया था, वो आज के फैसले के बाद अब जम्मू-कश्मीर में भी लागू होगा।
जम्मू-कश्मीर विधानसभा चुनाव से पहले केंद्र सरकार ने राज्य को बड़ा तोहफा दिया है। इस मंजूरी के साथ ही राज्य में शैक्षणिक संस्थानों और सरकारी नौकरियों में आर्थिक रूप से पिछड़े लोगों के लिए दस फीसदी Reservation का रास्ता साफ हो गया।
जो देश में सामाजिक न्याय की जो बड़ी पहल की थी पिछले साल ही कि आर्थिक आधार पर 10 परसेंट आरक्षण नौकरी में और शिक्षा में मिलेगा, यही अब जम्मू-कश्मीर को भी लागू करने का निर्णय किया है।
Cabinet committee of economic affairs ने किसानों के लिए भी बड़ा फैसला किया। किसानों को फर्टिलाइजर Subsidy को बढ़ाने का फैसला किया गया है। इसके लिए किसानों को बाईस हजार आठ सौ पचहत्तर करोड़ रुपए की Subsidy दी जाएगी, जिसका खर्चा सरकार उठाएगी। Chit Fund में हो रहे घालमेल को लेकर भी सरकार शिकंजा कसने जा रही है। इसे लेकर मौजूदा सत्र में एक नया बिल लाया जाएगा। वहीं सुप्रीम कोर्ट के जजों की तादाद बढ़ाने पर भी फैसला किया गया है। अब सुप्रीम कोर्ट में तीस के बजाय तैंतीस जज होंगे, यानी जजों की संख्या में दस फीसदी का इजाफा किया गया है।
कि सुप्रीम कोर्ट में इतने तब मैटर्स पेंडिंग है, इतने केसेस पेंडिंग है, इसके लिए ज़्यादा जजों की जरूरत है। आज कैबिनेट ने यह फैसला किया कि सुप्रीम कोर्ट के अभी तक 30 जज होते थे, अब 33 होंगे, 10 परसेंट उसमें बढ़ोतरी हो रही है। ये बहुत महत्वपूर्ण है।
और अंत में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने एक और बड़ा फैसला लिया ISRO के बारे में। ISRO का अब तीसरा टेक्निकल लियाज़ा यूनिट मॉस्को में खुलने जा रहा है। पहले वॉशिंगटन डीसी और पेरिस में काम कर रहा है। कैमरामैन शिव कुमार भारद्वाज के साथ विनीत दीक्षित, Swaraj Express, दिल्ली।